बाबर की विरासत को इस देश से पूरी तरह से मिटा देना चाहिए। किसी को भी आज के मुसल्मानों की पैचान को इस इंसान से जोडने का गुनाहन नहीं करना चाहिए। क्यूंकि ये किसी भी तरह से एक सच्चा मुसल्मान नहीं है। श्री राम ने कभी ये दावा नहीं किया कि वो हिंदू हैं लेकिन आज वो इस देश में एक आइकॉन है क्योंकि उनकी वज़े से सही तरह के गुण फैल रहे हैं जो दुनिया में महान सभ्यताएं बनाने के लिए जरूरी है इस पूरे मुद्दे के दो अलग-अलग आयामों को समझना और कोई निरने लेने से पहले सावधान होना इसलिए जरूरी है क्योंकि राम छे हजार से ज्यादा साल पहले हुए थे उन्होंने क्या किया और क्या नहीं किया दक्षिन भारत में इस पर काफी चर्चा होती है उत्तर भारत में इन चीजों पर चर्चा नहीं होती वो बस उनकी पूजा करते हैं दक्षिन भारत उन पर कुछ चर्चाएं करता है लेकिन 6000 साल पुराना आइकॉन जिन्होंने लोगों को पवित्रता की दिशा में, सच्चाई की दिशा में और आपस में करुणा रखने की दिशा में प्रेरित किया है वो भी हजारों पीडियों को आपको इस आइकॉन से छेड़ छाड नहीं करनी चाहिए इससे फरक नहीं पड़ता कि एतेहा सिक रूप से क्या सही है और क्या गलत क्यूंकि वास्तविक्ता तो कोई भी नहीं जानता हर कोई बस वही सामान्य कहानी जानता है कि वो कहां गए, क्या हुआ, उनके जीवन में क्या घटनाएं हुई थी उन्होंने क्या किया, उन्होंने ऐसा क्यूं किया आप इसका विशलेशन नहीं कर सकते, आप उनके मनोरोग चिकित सक नहीं है मैं Youth and Truth अभियान के किसी कारेक्रम में था और कोई कह रहा था उनमें असुरक्षा का भाव था मैंने कहा आप उनके मनरोग चिकित सक नहीं है छे हजार साल पहले वो इनसान सुरक्षित था या सुरक्षित आपको कैसे पता ये बक्वास है लेकिन वो एक आइकॉन है जिन्होंने पीडियों तक लाखों लोगों को प्रेरित किया है आपको उससे छेड़ चार नहीं करनी चाहिए क्योंकि मानवता को ऐसे आइकॉन की जरूरत है आप राम को ले सकते हैं, कृष्ण को ले सकते हैं, जीजस को ले सकते हैं, बुद्ध को ले सकते हैं और उनकी कमिया निकाल सकते हैं और आज कह सकते हैं देखे उन्होंने ये किया, ये ठीक नहीं था, वो ठीक नहीं था, वो जाती बात करते थे, ऐसे, वैसे, ये बक्वास है। ऐसी चर्चा उनके बारे में उचित है, जो आज दुनिया में मौजूद है। वो छे हजार साल पहले थे, आप उन पर अब फैसला सुनाना चाहते हैं। नहीं, वो मानवता की मदद कर रहे हैं एक आइकॉन के रूप में, आपको इस आइकॉन से छेड़-छाड नहीं करनी चाहिए। वो किस बात के आइकॉन है? वो स्थिर्ता के आइकॉन है। वो जल्दबाजी में कदम नहीं उठाते हैं। जब कदम उठाना होता है, तो वो निरनायक कदम उठाते हैं। लेकिन किसी बात पर प्रतिक्रिया नहीं देते, वो सचेतन होकर काम करते हैं। युद्ध हो तो वो युद्ध करेंगे और समर्पन करना हो तो समर्पन राज्य छोड़ना हो तो राज्य छोड़ देंगे लेकिन सब कुछ चेतना में और संतुलित तरीके से इसी वज़े से आज हम उनकी पूजा करते हैं क्यूंकि उनमें आजादी है जीवन के नाटक से गुजरने की उनके जीवन में हद से ज्यादा नाटक है लेकिन वो उससे सहिस्ता से गुजरते हैं वो भी बिना किसी प्रतिक्रिया के वो बिना किसी के प्रतिक्रोध की भावना से उस नाटक से गुजरते हैं जब उन्होंने रावन को मारा, जिसने उनकी पत्नी को चुराया था और तभाई मचाई थी, वो उसकी भी मृत्यू पर पश्चाताप करते हैं, कि मुझे ऐसा करना पड़ा, वो इस तरह के इंसान है, आप उनसे छेड़चाड मत कीजे, अगर ये कहानी भी है, तो कहानी के सा भाद भी छेड़चाड मत कीजे, भागोलिक द्रिष्टी से क्या वो अयोध्या में पैदा हुए थे, हाँ, क्या वो इस बिंदू पर पैदा हुए थे, क्या आप खुच जानते हैं कि आप किस बिंदू पर पैदा हुए थे, हेलो, छे हजार साल पुराने इंसान की बात भ बाबर चंगेज खान के बाद की तीसरी पीड़ी है, ये मंगोल सामराज्य, मंगोल शब्द भारत में धीरे-धीरे मुगल बन गया, ये मंगोल है, इस मंगोल सामराज्य के फैलाव के समय, नबे से सौ सालों के दौरान, चार करोड से ज्यादा लोग मारे गए, चार करोड, ये उन दिनों की आबादी का लगभग 10 प्रतिशत है, क्या आप समझ रहे हैं, दुनिया की 10 प्रतिशत आबादी को उन्होंने मार दिया, वो भी नुकलियर बम से नहीं, तलवारों से, बहुत उर्जावान लोग थे, मैं कह रहा हूँ, दुनिया की 10 प्रतिश अबादी को मारने के लिए बहुत काम करना पड़ता है, है न, वो भी केवल तलवारों और भालों से, तो जहां भी चंगेज खान गया, उसने एक नियम बनाया, जिस भी जगह पर उसने विजाई पाए, सभी पुरुष, वहां के सभी पुरुष, जिनका कद बैलगाडी के पहिये से ज्यादा है, उन दिनों सेनाओं के साथ जाने वाली बैलगाडियों के पहिये की उंचाई, 38 से 49 इंच होती थी, हर इंसान जिसका कद उससे ज्यादा है, उसे मार दिया जाता था, और फिर ये मुगलों की परंपरा थी, कि वो सभी कटे हुए सेरों का एक बड़ा पहाड बना देते थे, और और औरतों को गोलाम बना लिया जाता था, सैनिकों की सेवा के लिए या फिर उन्हें अलग-अलग बाजारों में बेशती आ जाता था, मध्यपूर्व, यॉरप, हर जगा उन्हें बेशती आ जाता था, तो वो इस तरह से पहले थे, चंगेस खा अमराज्य दिल्ली तक था, फिर बाबर आया, माना जाता है तैमुर लंग ने एक करोड़ सतर लाख लोगों को मार दिया, वो भी सबसे ज्यादा क्रूर तरीकों से, पुरिशों के साथ जो हुआ वो तो करुणा थी, महिलाओं के साथ जो हुआ वो एक अलग चीज है, मैं वि जब बाबर आया तो उस दौरान गुरु नानक भी मौजूद थे, गुरु नानक एक बहुत ही शांत, बिलकुल प्रतिक्रिया न करने वाले और एक आत्मग्यानी मनुश्य थे, वो बोले एक मौत का दूत आया है, और ये उन्ही के शब्द हैं, वो बोले मैं अपने शब् इसने हजारों लोग मार दिये, जिस भी शहर में ये गया, इसने सभी पुरुषों को मार दिया, शहर को जला दिया, स्ट्रियों और बच्चों को गुलाम बना लिया। स्त्रियों के साथ हमेशा सारवजनिक जगहों पर कुरूरता से बलतकार किया जाता था क्योंकि ये सिर्फ बलतकार नहीं था ये सभी के लिए एक सीख थी और बाबर ने हजारों हिंदू स्त्रियों को कंधार और काबल के बाजारों में बेश दिया हजारों स्त्रियों को सौभाग्य से वो भारत में सिर्फ चार साल रहा और वो मर गया तो बाबर की विरासत को इस देश से पूरी तरह से मिटा देना चाहिए इन सबसे बढ़कर किसी को भी कभी भी आज के मुसल्मानों की पहचान बाबर से नहीं जोडनी चाहिए वो खोद एक अत्याचार था चंगेज खान धर्म के लिए नहीं मारता था वो बस ताकत और विजय पाना चाहता था तैमूर लंग भी काफी हद तक विजय ही पाना चाहता था पर उसमें थोड़ा सा धार्मिक रंग था लेकिन बाबर ने चीजों को धार्मिक मायने दे कर उनका बहुत शक्तिशाली तरीके से इस्तिमाल किया और इससे उसे मारने के लिए और ज्यादा ताकत मिल गए क्यूंकि उसे लगा वो जिहाद कर रहा है कई बार उसने मुस्लिम शहरों पर भी अमले किये मुस्लिम आबादियों को भी उसने मारा तो उसने धर्म का अपनी सहूलियत के हिसाब से इस्तिमाल किया अपने हिसाब से तो उसका मस्जिद बनाना धार्मिकता या भक्ती की वज़े से नहीं था ये प्रार्थना के लिए नहीं बनाई गई थी ये भी शासन की स्थापना का एक तरीका था चाहे वो हिंदू मंदिर हो या जैन मंदिर उसने सब कुछ तोड़ा उसने एक प्रमुख जैन मंदिर इसलिए तोड़ दिया क्यूंकि वहां की गुफा में उन्होंने नग्न मूर्तियों की निकाशी की थी तो उसने ये सुनिश्चित किया कि पूरा मंदिर ही नश्ट हो जाए इस इनसान और उसकी विरासत को भुला दिया जाना चाहिए किसी को भी अपनी पहचान इसके अधार पर नहीं बनानी चाहिए क्यूंकि इससे एक अच्छे भविश्य का निर्मान नहीं होगा किसी को भी आज के मुसल्मानों की पहचान को इस इनसान से जोडने का गुनाहन नहीं करना चाहिए क्यूंकि ये किसी भी रूप में एक सच्चा मुसल्मान नहीं है ये किसी भी तरह का भक्त नहीं है ये सबसे बुरी किस्म का ताना शाह है जिसने धर्म के नाम पर बहुत ही शक्तिशाली तरीके से खुद को असरदार बनाया जहां कहीं भी वो गया इससे उसे एक नए स्थर का अधिकार मिल गया जो चंगेश खान के पास नहीं था क्यूंकि उसने विजय पाने के लिए धर्म का इस्तिमाल नहीं किया था तो ये अत्याचार हुए हैं हमें इन चीजों को नहीं भूलना चाहिए हमें इन्हें याद रखना चाहिए लेकिन हमारे अंदर इसे लेकर कड़वाहट नहीं होनी चाहिए हमें याद रखना चाहिए कि हमें ये सुनिश्चित करना होगा कि ऐसी चीजें दुनिया में कहीं भी फिर कभी ना हो लेकिन अगर इतिहास की वज़े से हम कड़वाहट पैदा करते हैं तो जान बूच कर या अंजाने में हमसे वही अत्याचार एक बार फिर से होने की गुझाइश है हमें लगता है प्रतिक्रिया अच्छी चीज है नहीं, प्रतिक्रिया किसी भी भयंकर काम से किसी भी रूप में अच्छी नहीं है दोनों एक ही चीज है तो बाबर की विरासत जानी ही चाहिए राम, उन्हें एक धार्मेक इंसान के रूप में मत देखे क्योंकि उन्होंने कभी नहीं कहा, मैं हिंदू हूँ, हैलो, क्या उन्होंने कभी ये कहा, मैं हिंदू हूँ, वो इस संस्कृती के प्रतिनिधी हैं, क्योंकि वो स्थिर्ता, संतुलन, शांती और न्याय के प्रतिनिधी हैं, वो जहां भी गए, उनकी यही कोशिश रही कि लो लोगों को न्याय देने के लिए वो खुद चरम स्तर के कश्ट और मुसीबतों से गुजरे आपको इसी इनसान की जरूरत है मैं चाहता हूँ कि हिंदू और मुसल्मान दोनों यह याद रखे राम ने कभी नहीं कहा वो हिंदू है लेकिन आज वो इस देश में एक आइकॉन है हर किसी को इन्हें एक उँचा आइकॉन मानना चाहिए क्यूंकि वो सही स्तर के गुण पहला रहे हैं इसलिए नहीं कि वो हिंदू हैं या कुछ और हैं क्यूंकि वो सही स्तर के गुण पहला रहे हैं जो दुनिया में महान सभ्यताएं बनानी के लिए ज़रूरी है और कई तरीकों से राम का समय एक प्रमुख बिंदू बन गया जिस पर इन 6000 सालों में ये सभ्यता बनी इसी वजह से स्वतंत्रता संग्राम के द्वारान भी महात्मा गांधी लगातार राम राज्य शब्द का प्रयोग करते रहे सबसे अच्छे प्रशासन वाले और पूरी तरह न्याय पूर्ण राज्य का मतलब राम राज्य आज भी जब हम राम राज्य कहते हैं तो हमारा मतलब होता है बहुत ही न्याइपूर्ण और उचेत राज्य ना की शोशन वाला राज्य और ना ही तानाशाही वाला राज्य और हम भारत को ऐसा ही बनाना चाहते हैं कि ये न्यायपूर्ण और उचेत राज्य हो यहां रहने वाले सभी लोगों के लिए ना कि तानाशाही वाला राज्य है तो उसके लिए आपको राम की जरूरत है कि अरो भाम की तानाशाही है कि लिएओा थी ंङियूर्ण के लिए ख़िझए ब्राज़ पाना राम की। झानाशाला राल SECयर की जर शव्त्मटरूर्ण भलको राम की जरूर्ण कईए